Good morning student, class twelfth political science. देखिए, हमारा चैप्टर चल रहा था मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक तत्व और मौलिक कर्तव्य। तो इस चैप्टर के बारे में जितने भी टॉपिक थे, मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक तत्व और मौलिक कर्तव्य, ये हम सब कुछ पढ़ चुके हैं विस्तारित से। परंतु एक छोटी सी बात रह गई थी कि ऐसे अधिकार जो कि सिर्फ भारतीयों को प्राप्त हैं और विदेशी कोई भी लोग हमारे भारत में हैं उनको वो अधिकार प्राप्त नहीं है। तो ऐसे कौन-कौन से अधिकार हैं जो कि सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है, दूसरे को नहीं है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त मौलिक अधिकार। पहला है धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, जन्म इसके स्थान पर भेदभाव नहीं होगा, ये अनुच्छेद पंद्रह, ये सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है। सार्वजनिक रोजगार के अवसर में समानता, ये अनुच्छेद सोलह, ये सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है। फिर है भाषण व अभिव्यक्ति, सभा, सम्मेलन, आंदोलन, निवास स्थान व व्यवसाय जैसे छह विषयों के लिए स्वतंत्रता का अधिकार सिर्फ किसको है? भारतीयों को प्राप्त है। अनुच्छेद उन्नीस में हमने देखा था कि हमें विभिन्न प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। फिर है अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति का संरक्षण। हमारे जितने भी भारत में जितने भी अल्पसंख्य हैं तो उनकी जो भी भाषा संस्कृति है उनका संरक्षण अनुच्छेद उनतीस, तो उसमें भी ये सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है। ये नहीं कि भारत में जो अल्पसंख्य हम उसकी बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि पूरे विश्व के अल्पसंख्यक की बात कर रहे हैं, नहीं, हम सिर्फ हमारे भारतीयों की बात कर रहे हैं। फिर है जो कि अल्पसंख्यकों के शैक्षणिक संस्थान स्थापित करने तो उसे संचालित करने का अधिकार, ये भी सिर्फ किसे प्राप्त है? हमारे भारतीयों को ही प्राप्त है। तो देखिए ये कुछ थे जिसमें हमने वह रह गए थे कि अब देखो इसमें ऊपर मैंने लिख रखा है कि भारत को में विदेशों को प्राप्त अधिकारों की सूची, तो वो तो देखो मौलिक अधिकार है, जीने का अधिकार है, तो वो सबको है, ठीक है ना। अभी कोई भारत या भारत का कोई नागरिक रह रहा है यहाँ पे, सॉरी विदेश का कोई नागरिक यहाँ पे भारत में रह रहा है, तो उसके बच्चे को छः से चौदह साल के बच्चे को पढ़ने का उसके माता पिता का कर्तव्य है और सरकार का भी ये है, उसको अधिकार है कि सरकार उसको पढ़ाएगी, है ना। तो वो तो सबको प्राप्त है। परंतु जो ये अभी हमने बात करी थी ना अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह और अनुच्छेद उन्नीस और अनुच्छेद उनतीस और अनुच्छेद तीस, ये सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है, विदेशी नागरिक को प्राप्त नहीं है, ठीक है। अब देखिए, अब जो हमारा टॉपिक है आज का वो है धर्म। देखिए हमने जो हमारा पिछला लेसन था मौलिक अधिकार मौलिक कर्तव्य, वो था हमारे जो political science की बुक है उसका सेकंड पार्ट है, ब खंड है, उसका लेसन था। आज हम वापस हमारे political science की बुक का जो ए पार्ट है यानी ए खंड है, उसका हम लेसन जो थर्ड है वो शुरू कर रहे हैं, धर्म। देखिए हमने जो ए खंड में हमने पढ़ा था न्याय के बारे में, है ना, और शक्ति सत्ता के बारे में पढ़ा था। आज जो हमारा तीसरा लेसन है वो है धर्म। धर्म क्या होता है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। अब देखिए धर्म है क्या। धर्म मनुष्य में पहले से व्याप्त देवत्व व आत्मीयता का विचार विस्तार मात्र है। अर्थवेद में धर्म को धारण करने वाली व संचालित करने वाली मूल सत्ता के रूप में स्वीकार किया गया है। यानी आध्यात्मिकता जो हमारे अंदर है वो क्या है, धर्म। इन्होंने कहा कि एक सिर्फ धर्म का मात्र में विस्तार है, हमारे अंदर जो आध्यात्मिकता है वो एक धर्म है हमारे अंदर, है ना। अर्थवेद में धर्म का अर्थ क्या बताया गया है, जिसको हम धारण किया है हमें, उसके उसने उन्होंने धर्म का अर्थ बताया है। अब विदेश के अधिकांश देशों में धर्मनिरपेक्षता को अपनी राजनीतिक व्यवस्था में एक नीति के रूप में स्वीकार किया गया है। अनेक विश्व के ऐसे देश हैं जिसमें राजनीतिक धर्मनिरपेक्षता को अपनी राजनीतिक व्यवस्था के एक नीति के रूप में स्वीकार किया गया है कि भाई धर्मनिरपेक्षता यानी हम किसी भी धर्म को नहीं मानेंगे या धर्म हमारे विश्व हमारे राष्ट्र का कोई विशेष धर्म नहीं है, हाँ, धर्मनिरपेक्षता ये हो गई। अब के रूप में स्वीकार कर लिया। हमारे भारत ने भी धर्मनिरपेक्षता, पंथ निरपेक्षता इस प्रकार की एक धारणा बनाई गई है। ऐतिहासिक रूप से विश्व में विभिन्न भागों में काल, स्थान व संस्कृति के अनुरूप कई धर्मों का उद्भव व विकास हुआ। देखिए हम जब हम इतिहास की बात करते हैं तो विश्व में कई भाग हैं, कई जगह ऐसे हैं जहाँ समय समय पर कई संस्कृतियाँ, कई संप्रदाय और कई धर्म का क्या हुआ, उदय हुआ हुआ ना। जैसे अभी हम भारत की बात करें तो हमारे यहाँ बौद्ध धर्म आया, जैन धर्म आया, है ना, तो वैदिक संस्कृति आई, हाँ, जब वैदिक धर्म को मानने थे, थे मान रहे थे लोग, तो इस प्रकार समय के अनुसार कई बार विदेशों में भी इस बार इस प्रकार हुआ है, है ना, अलग अलग धर्म का उद्भव हुआ, विकास हुआ। तो इस प्रकार समय समय के हिसाब से अनेक धर्मों का उदय होता है और विकास होता है। समय, स्थान व संस्कृति व आध्यात्मिक परिस्थितियों के परिवर्तन से धर्म में भी परिवर्तन आए हैं। फिर क्या होगा, समय के अनुसार धीरे धीरे उन धर्मों में क्या आ जाता है, परिवर्तन हो जाता है। अब समय, जैसे कोई समय था तब बौद्ध धर्म का बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार हुआ, है ना, फिर धीरे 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 उसका प्रचार प्रसार कम हुआ, है ना। जैसे जैन धर्म का था, वैदिक धर्म का था, इस प्रकार से उनमें क्या होता है, परिवर्तन भी होता है। जैसे बौद्ध धर्म में, जैसे आपने कभी हिस्ट्री में पढ़ा होगा जैन धर्म, तो पहले सिर्फ जैन धर्म ही था, फिर उसमें दिगंबर श्वेतांबर दो भागों में विभाजित हो गया। वैसे ही बौद्ध धर्म था, पहले बौद्ध धर्म ही था, फिर उसको भी दो अलग अलग भागों में विभाजित कर दिया था। तो इस प्रकार समय के हिसाब से उनमें क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। अब देखिए धर्म का अर्थ, धर्म का क्या अर्थ है वो देखते हैं हम।
मानव का विवेक उसे सर्वश्रेष्ठ जानने और सर्वश्रेष्ठ करने के लिए उद्यत बनाता है। यही मनुष्य का धर्म अर्थात स्वधर्म है। यानी हमारा खुद का स्वधर्म क्या है, हम जानना चाहते हैं कि हम सर्वश्रेष्ठ, सबसे अच्छा विवेक यानी हमारी बुद्धि, सबसे अच्छा हम जाने, है ना, सबसे अच्छा सीखें, अच्छी चीज़ को पहचानें, ये हमारा स्वधर्म हुआ। ठीक है, देखिए धर्म की क्या व्याख्या अलग-अलग जगह अलग-अलग करी हुई है। हम जब से यूनानी जो विचारक है उनकी बात करें या भारतीय विचारकों की बात करें या अन्य को भी विदेशी विचारकों की बात करते हैं, तो सबने अपनी अपनी अलग-अलग धर्म की व्याख्या की गई है। अभी जैसे हमारे हिंदू विचारकों की बात करें तो गीता में धर्म अलग बताया गया है, है ना। तो कृष्ण ने जैसे धर्म की बहुत अच्छी व्याख्या की है, बौद्ध धर्म में धर्म की और व्याख्या की गई है। इस प्रकार धर्म की समय समय पर व्याख्या अलग-अलग बताई गई है। अभी देखिए हम बात करेंगे, जब हम धर्म को विस्तारित रूप से पढ़ेंगे कि धर्म है क्या, तब हमें अंत में पता चलेगा कि जो इंसान का कर्तव्य है वो ही उसका क्या है, धर्म है। और सारे ही धर्म, चाहे वो हिंदू धर्म है, चाहे इस्लाम धर्म है, चाहे सिख धर्म है, लास्ट में वो जाके यही बात कहेगा कि जो आप अपने कर्तव्य की ओर चल रहे हैं वो कार्य आप बिल्कुल अच्छे से करते हैं तो आप आपके धर्म का पूर्ण रूप से पालन करते हैं। जैसे आप, आप बच्चे हैं तो अपने माता पिता का कहना मानना, अपना वो क्या हो गया, आपका धर्म है, वो कर्तव्य आपका क्या है, धर्म है। हमारे राष्ट्र के प्रति हमारा क्या कर्तव्य है, वो हमारा धर्म है, राष्ट्रीय धर्म है, है ना। तो राष्ट्र में जब हम अभी हम इस लेसन को हमने शुरू किया, जब हम लास्ट में पढ़ेंगे तो आपको लास्ट में ये बात पता चलेगी कि धर्म, गीता में अर्जुन ने यही, सॉरी गीता में श्री कृष्ण ने यही कहा है कि धर्म क्या है, हमारा कर्तव्य ही धर्म है, है ना। तो एक बार हम इसको ऊपरी रूप से पढ़ रहे हैं, फिर आगे चलते चलते हम इन सब के ऊपर हमारी बात होती जाएगी। धर्म सर्वत्र पवित्र माना गया है, किंतु धार्मिक पवित्रता सापेक्षवादी है। अब हमने कह दिया कि भाई धर्म क्या है, पवित्र है, परंतु हम बोले कि भाई धार्मिक इस्लाम धर्म, हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, वो एक हम उसकी पूरी बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ एक पक्ष को देख रहे हैं। सामाजिक धर्म का मुख्य कारण सभी मानवीय गतिविधियों को एक सूत्र में बांधने का आधार प्रदान करता है। अब सामाजिक धर्म क्या हो गया, जितने भी मानव हैं उनको सबको, सब मानवीय जितनी भी क्रियाएं हैं उनको एक सूत्र में बांधने की बात कर रहा है। अंग्रेजी में धर्म को रिलीजन कहते हैं, जिसका अर्थ आस्था, विश्वास व अपनी मान्यता है। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, आस्था, विश्वास और उसकी मान्यता। वर्तमान में वर्तमान समय, वर्तमान समस्या अलग अलग धर्मों और मतों में एकता स्थापित करने की चेष्टा है। अब देखिए, वर्तमान समय में आप देखते हैं धार्मिक धर्म को लेकर बहुत लड़ाई झगड़े सब अपने अपने मत बताते हैं, ठीक है। अब हमारे सामने ये समस्या है कि हम इन सभी धर्मों को जो मत है, इनका जो मानना है, उनमें एकता स्थापित हो जाए। और सही में अगर हम सारे धर्मों को पढ़ते हैं तो सभी धर्म सभी धर्म, चाहे वो हिंदू धर्म है, चाहे मुसल इस्लामिक धर्म है या सिख धर्म है या ईसाई धर्म है, सब में यही कहा गया है कि मानवता के प्रति दया ये आपका धर्म है, अपने कर्तव्य का अच्छे से पालन करना ये आपका धर्म है। तो अभी वर्तमान में एक समस्या है कि हम इन सभी धर्मों में क्या रखें, एकमतता रखें। भारतीय संस्कृति और दर्शन में धर्म सदैव एक महत्वपूर्ण संकल्पना रही है। हम अगर दर्शन शास्त्र की बात करते हैं तो हमारे यहाँ धर्म एक महत्वपूर्ण एक आ, कह सकते हैं हम एक महत्वपूर्ण विषय वस्तु रही है, जिस पर समय समय पर हमारे विचारकों ने अपनी मत प्रस्तुत किए हैं। पाश्चात्य जगत में धर्म को राजनीतिक में घनिष्ठ संबंध रहा है। देखिए, अगर हम विदेशों की बात करें तो उन्होंने धर्म को क्या कर लिया, जो वहाँ के राज्य सरकार थी उसको राजनीतिक में से संबंधित कर दिया, है ना, कि भाई आप लोग ने कभी टीवी वगैरह में भी देखा होगा कि हमारा ये राज्य धर्म है, आपको उस हिसाब से कार्य करना होगा, हम जो कह रहे हैं उसी की पूजा पाठ, जैसे आपने फ्रांस की क्रांति में देखा होगा, है ना, कि भाई पोप सर्वे सर्वा था। आपने हिस्ट्री में अगर पढ़ा है छोटी क्लासों में या आपके खुद के हिस्ट्री है तो वो सर्वे सर्वा हो जाता था। तो उसमें राजनीतिक से क्या हो गया, राजनीतिक से उसका घनिष्ठ संबंध हो गया। धर्म भारतीय राजनीतिक चिंतन का केंद्रीय एवं आधारभूत तत्व है। हमारे जो राजनीतिक चिंतन है उसमें भी धर्म को क्या रखा है, केंद्र में रखा है और एक अच्छा एक तत्व माना है। भारत में धर्म को कर्तव्य अहिंसा, न्याय, सदाचरण व सद्गुण के अर्थ में मान्यता प्राप्त हुई है। यानी हम भारत के धर्म की बात करते हैं तो भारत के धर्म में धर्म किसे माना है, अपने कर्तव्य को, अहिंसा को, सदाचार को, न्याय को, इन सबको उन्होंने धर्म के रूप में माना है। धर्म का सबसे पहले आगमन पूर्वी संस्कृतियों में हुआ था, यानी पूर्व में जितनी भी संस्कृतियों का विकास हुआ उन सब में धर्म की पहले बात कही गई है। धर्म और धर्मनिरपेक्षता। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ किसी भी धर्म को मानने वाले के साथ भेदभाव ना हो, वह सभी धर्मों को समान दृष्टि से देखा जाए। जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले बात करी थी कि अभी वर्तमान में संसार के या विश्व के जितने भी राष्ट्र हैं सब धर्मनिरपेक्षता की बात करते हैं ना। कई ऐसे राष्ट्र हैं जहाँ की एक धर्म की बात की गई है, परंतु सभी क्या करते हैं, धर्मनिरपेक्षता की बात करते हैं।
ठीक है, तो धर्मनिरपेक्षता का अर्थ होता है किसी भी धर्म को मानने के साथ भेदभाव ना हो कि भाई तू इस धर्म को मानता है इसलिए हम तेरे साथ इस प्रकार का व्यवहार करेंगे, तू इस धर्म को मानता है इसलिए हम इस प्रकार नहीं। हमारे यहाँ सभी धर्म को मानने वाले लोग सभी हमारे यहाँ बराबर हैं और सभी धर्मों को क्या देखा जा रहा है, समान दृष्टि से देखा जा रहा है। अब है भारतीय दर्शन मूल रूप से एकांतवादी है, लेकिन वर्तमान में अनेकावादी बन गया है। यानी देखिए जो हमारे भारतीय दर्शन के विचारक हैं उनके हिसाब से हमने हमेशा एक ही मत रहा है धर्म को लेके, न्याय को लेके, परंतु वर्तमान में कुछ ऐसे मत हैं जिनमें अनेक बात होने लगी है। हमारे देश की जीवन धारा प्राचीन काल से ही धर्म के प्रभाव में रहते हुए संप्रदायवाद से नहीं जुड़ी है। हमने ये नहीं कहा भाई ये इस संप्रदाय का है तो हम इसके साथ में इस, इस प्रकार से ना, हमने सिर्फ धर्म की ही बात कही है। और धर्म, धर्म को हमने जैसे अभी बात बोली हमने कि भाई धर्म क्या है, कर्तव्य, अहिंसा। भारतीय धर्म में किसकी बात की गई है, कर्तव्य, अहिंसा, न्याय, सदाचार, सद्गुण को ही मान्यता प्राप्त की गई है। तो हमारे यहाँ इस प्रकार की बात है, संप्रदाय से नहीं जुड़ा कि भाई ये संप्रदाय का ये ऊंचा है या नीचा है, इस प्रकार की हमने यहाँ पे बात नहीं कही है। ठीक है, तो आज की क्लास में एक तो हमने वह मूल कर्तव्य जो कि सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है वो पढ़े, सॉरी मूल अधिकार हैं वो, वह मूल अधिकार जो सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है वो पढ़े। एक हमने धर्म क्या है, धर्म का क्या अर्थ है, धर्म और धर्मनिरपेक्षता, इसके बारे में बात करी है। हमारी अगली क्लास होगी उसके अंतर्गत हम धर्म के बारे में और विस्तारित रूप से पढ़ेंगे। आज की क्लास में इतना ही, अगली क्लास में हम बात करेंगे। जब तक के लिए धन्यवाद।